दोस्तों आज का ये वीडियो tiktok यूज़र्स के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज हमारे बीच बैठे हुए औरंगाबाद महाराष्ट्र से कृष्णा ट्रिपल ज़ीरो सेवन, जिनकी आईडी पर अभी फ़िलहाल एक लाख प्लस फॉलोअर कंप्लीट हो चुके हैं। आज हम उनसे जानेंगे कि tiktok पर किस तरह से फेमस हुआ जाता है, फैंस फॉलोइंग कैसे बढ़ती है, तो पूरी जानकारी हम अ, कृष्णा ट्रिपल ज़ीरो सेवन से लेंगे। हाँ, तो सबसे पहला सवाल है हमारा कृष्णा सर से कि tiktok पर वायरल वीडियो कैसा निकलता है, थोड़ी सी हम जानकारी यहाँ पर लेंगे इनसे।
देखो दोस्तों, अगर आपको वायरल कंटेंट बनाना है, कोई भी वायरल वीडियो अगर आपको बनाना है तो वीडियो ऐसा बनाओ जिसमें कोई सस्पेंस हो। डायरेक्ट वीडियो मत बना दो जैसा लोग बना रहे हैं, कुछ शर्ट वगैरह चेंजिंग है, तो इसके लिए आपको एडिटिंग का बहुत बड़ा प्रॉब्लम आएगा। जैसा कंप्यूटर वगैरह होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इतनी हाई लेवल की एडिटिंग आप तो मोबाइल में नहीं कर पाओगे, और करते भी हैं तो आपको बहुत सारा टाइम उसमें खर्चा करना है, मिनिमम दो तीन घंटे तो आपको खर्चा करना है, और एक वीडियो के लिए इतना तो मुझे नहीं लगता करना। इसलिए आप एक काम करो, सस्पेंस स्टोरी बनाओ, सस्पेंस आगे के पार्ट में बाकी का ऐसे सस्पेंस बनाओ जिससे आपके फॉलोअर भी बढ़ेंगे और फैन फॉलोइंग भी और लाइक भी। इसकी वजह से आप आगे चल के बहुत पॉपुलर हो जाओगे।
तो हमारा कृष्णा सर से दूसरा सवाल ये है कि जो लोग tiktok पर नए आना चाहते हैं तो उनके लिए थोड़ी सी आप टिप्स दीजिए कि आपको डीएसएलआर कैमरे में वीडियो शूट करना है या फिर मोबाइल से भी काम चल जाएगा।
मेरे हिसाब से तो मैं रिकमेंड करूंगा, अगर आपका पैसों का बजट कम है तो आप मोबाइल से ही शूट करें, क्योंकि मोबाइल की क्वालिटी आपके हिसाब से रहेगी। और सबसे ज़रूरी बात है, आप इतना पैसा मुझे नहीं लगता कि एक tiktok जैसे ऐप के लिए आप मतलब इतना खर्चा करो, और आपके पास बजट है तो फिर तो आप खुद ही मानो, आपके दिल की मर्ज़ी, आप डीएसएलआर ले सकते हो, एक से एक लेंस यूज़ कर सकते हो और वीडियो बना सकते हो।
तो जैसा कि आपने बताया कि डीएसएलआर लेना यहाँ पर ज़रूरी नहीं है, तो tiktok पर क्वालिटी कंटेंट कुछ मैटर करता है या फिर अपनी क्रिएटिविटी, अपनी कला मैटर करती है?
नहीं, मेरे हिसाब से तो अपनी कला, अपनी क्वालिटी, अपनी खुद में की जो क्वालिटी है वही सबसे ज़्यादा मेंटेन करती है इसके अंदर।
तो जैसा कि आपने बताया कि अपनी कला यहाँ पर मैटर करती है tiktok पर वीडियो वायरल होने के लिए, तो हमारा आपसे सवाल नेक्स्ट ये है कि आपके दिल में कैसा आया कि आपको tiktok पर आना चाहिए, आपने tiktok video कब से बनाना स्टार्ट करे थे?
हाँ, राइट। मैंने लगभग अभी तक दो साल हो गए, मैं ऐसा सोचा, बहुत सारे वीडियो देखा लोगों के, उसके बाद मैंने सोचा कि अपन को tiktok video बनाने चाहिए। उसके लिए बहुत सारी दिक्कतें भी आई। जैसा मैं वीडियो बनाने लग गया, कुछ गली में जो दोस्त है, गांव में जो लोग हैं, कुछ हमारे कज़न्स वगैरह, वो बोले क्या फालतू काम करता है, ऐसा करता वैसा करता। थोड़ा सा तकलीफ तो हुई पहले पहले, लेकिन अभी तो बहुत पॉपुलर हूँ। पुणे के अंदर सारसबाग में मेरा इवेंट हुआ था, आप देख सकते हो लगा तो यूट्यूब पे भी कि मेरे इवेंट में मिनिमम भी बोले तो पाँच हज़ार के लगभग बॉयज़ और गर्ल्स थे। मतलब बहुत सारे tiktok फ़ैन थे, बड़े बड़े स्टार थे, जैसा महाराष्ट्र के टॉप स्टार में आते पप्पा भाई गायकवाड़ जो फेसबुक के बहुत बड़े यूज़र हैं। उसके बाद बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े स्टार थे उसके अंदर, ऋषिकेश पाटिल जो हमारे औरंगाबाद ज़िले के इक्यावन बावन बोल के मिलियन में आईडी है उनकी भी। ऐसे बहुत सारे लोग वहाँ पे इवेंट में आए थे। बाद में लोगों को मालूम चला कि tiktok चीज़ क्या है। आज tiktok की वजह से मुझे बहुत सारी जगह पे बुलाया जाता है, जैसे जिम की ओपनिंग हो, किसी के होटल की ओपनिंग हो, बहुत सारी जगह पे। मैं वैसा फ़ीस तो रिकमेंड नहीं करता हूँ किसी से, लेकिन एक बुलाया जाता है, आप चाहे तो पैसा भी ले सकते हैं इसके लिए अगर आप पॉपुलर होते हो तो।
हाँ तो सर, आप हमारे दर्शकों को बताइए कि आपने टिकटॉक पर जब वीडियो बनाना स्टार्ट करे थे तो आपने मोबाइल से बनाना स्टार्ट करे थे या फिर आपने डीएसएलआर का यूज़ किया था? क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि टिकटॉक पर अगर फेमस होना ही है तो डीएसएलआर क्वालिटी कंटेंट वाला वीडियो होना चाहिए। तो आप हमारे दर्शकों को बताइए, जो आपका सबसे पहला वीडियो वायरल हुआ था वो डीएसएलआर से शूट हुआ था या फिर अ, सिंपल अपने एंड्रॉयड मोबाइल से आपने शूट करे थे?
नहीं, सबसे पहले तो मैंने मेरे खुद के मोबाइल में वीडियो शूट किया। तीन चार पाँच दस बीस पचास वीडियो बनाए, कुछ वायरल नहीं हुआ, क्योंकि जस्ट में मैं न्यू था और लोगों को मेरा फेस मालूम नहीं था, तो वायरल ही नहीं हो पा रहा था। बाद में मैंने एक वीडियो ऐसे मोबाइल से शूट किया, एक शॉर्ट स्टोरी, वो वीडियो मेरा बहुत सारा वायरल वायरल हो गया। मतलब मिनिमम बोले तो पाँच छः मिलियन तो व्यूज़ आ गए उसको, और पाँच लाख के ऊपर लाइक्स आ गए। तो उसके बाद ऐसे कंटेंट में बनाना चालू कर दिया। उसके बाद मैं तो ऐसे वीडियो बनाता हूँ मोबाइल से ज़्यादातर, और मोबाइल की वीडियो में जो मज़ा है, कहीं भी रख दो दो मिनट में बन जाता है, तुरंत रेडी हो जाता है। और जो डीएसएलआर का वीडियो है उसके लिए आपको भी मालूम है, स्टैंड लगता है, कैमरा पकड़ने के लिए कोई लगता है, अपन को बराबर एक्ट बराबर आ रहा है क्या फ्रेम के अंदर, क्योंकि बड़े लेंस रहते हैं, दूर से एक्ट करना पड़ती है। अगर फिफ्टी एम एम है तो कोई बात नहीं है, लेकिन फ्रेम वगैरह बराबर आ रहा है क्या, उसके बाद एडिट करना, बहुत सारा झंझट, मतलब डीएसएलआर तो झंझट ही बोलना पड़ेगा, झंझट तो होता ही है, एडिट वगैरह ये वो करना पड़ता है। और मोबाइल क्या है, जस्ट बनाओ और अपलोड कर दो। अगर आपका चेहरा लोगों के रिकमेंड में आ गया, अब देखने में आ गया, उसके बाद आप ऑटोमेटिक पॉपुलर हो जाओगे, क्योंकि लोगों को आपके चेहरे की एक पहचान बन जाएगी।
हाँ तो सर, आप हमें बताइए, टिकटॉक पर जो नए यूज़र्स अभी आना चाहते हैं तो अभी तक आपको टिकटॉक से कितना बेनिफिट्स मिला, ज़रा अभी बताइए हमारे दर्शकों को।
नहीं, टिकटॉक से बेनिफिट तो मैं तो आपको क्लियर क्लियर बोलता हूँ। सबसे मेन बात, टिकटॉक से आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलता, एक रुपए का भी नहीं। आपको नहीं, जो बड़े बड़े यूज़र्स है, फैजू, अदनान बिदनान, टिकटॉक से किसी को कुछ भी नहीं मिलता। महाराष्ट्र में टॉप यूज़र बहुत सारे मिलियन बिलियन में आए हुए, लेकिन एक क्लियरली बात यही मैं आपसे कहूँगा, क्योंकि मैं भी टिकटॉक में मिलियन में था, मैं आपको बोला मेरे एक वीडियो की वजह से मेरी आईडी टिकटॉक ने बैन कर दी, तो एक रुपया भी अभी तक टिकटॉक से मुझे नहीं मिला है और आपको भी नहीं मिलेगा। लेकिन बात क्या होती है, जैसा आप फेमस होते हो तो आपको एड्स आना शुरू हो जाएंगे, मतलब ऐड कर सकते हैं आप कोई एप्लीकेशन की, पैसा कमाने का अगर तरीका तो बस ऐड या कोई उद्घाटन वगैरह, किसी का दुकान शॉप ओपनिंग न्यू ओपनिंग है तो आपको बुलाया जाएगा, उसी का आपको पेमेंट मिलेगा।
हाँ तो सर, जैसा कि आपने बताया कि अभी आपकी आईडी के साथ पीछे कोई प्रॉब्लम हुआ था, तो ज़रा हमारे दर्शकों को बताइए कि किस वजह से टिकटॉक आईडी बैन होती है।
दोस्तों, सबसे पहले तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ऐसे वीडियो बनाओ कि जिससे हर किसी के दिल में मोहब्बत बने। कोई आप ऐसा कंटेंट यूज़ करते हो, किसी को गाली देना, मतलब छोटे यूज़र जो रहते हैं जिनके दो तीन हज़ार फॉलोवर है, उन्होंने अगर किसी को गाली दिया, कोई धर्म पे, कोई जात पे, किस पे भी, तो सबसे बड़ी बात तो ये कि सिर्फ टिकटॉक उनका वीडियो डिलीट कर देता है, मतलब कम्युनिटी गाइडलाइन के विरोध में आ जाता है, सिर्फ टिकटॉक उतना काट देता है। लेकिन अगर बड़ा यूज़र जो लाखों में खेल रहा है उसका एक वीडियो बोले तो बहुत बड़ी बात है। उसका एक वीडियो दो मिनट के अंदर बहुत से बहुत कम से कम भी बोले तो दो तीन लाख लोगों के लोगों से भी ज़्यादा लोगों को दिख जाता है। इससे सबसे बड़ा प्रॉब्लम टिकटॉक को ऐसा आता है कि उसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकते हैं, उसकी वजह से टिकटॉक सीधा आईडी बैन कर देता है। बड़ी आईडी है तो डायरेक्ट बैन, जैसा मेरी भी बहुत बड़ी आईडी बैन हो गई थी, एक गलत वीडियो हो गया था थोड़ा एक्स वाई जेड, जो मैं नहीं बता सकता हूँ आपको, चलो छोड़ो।
हाँ, तो तो टिकटॉक आईडी आपकी बैन हुई थी, तो वो टिकटॉक आईडी अभी तक आप, आपकी वापस नहीं आई, उस पर कितने फॉलोअर थे?
उस पर दो वन पॉइंट टू मिलियन लगभग बारह लाख के लगभग फॉलोअर थे। लेकिन मैंने बहुत सारे टिकटॉक को मेल किया, बहुत कांटेक्ट करने का प्रयास किया, उसके बाद मैंने सीधा टिकटॉक सेंटर का कांटेक्ट किया, उनको मेल किया, आईडी रिटर्न आ ही नहीं सकती क्योंकि परमानेंटली जो एक बार बैन होगी टिकटॉक उसके डाटे के साथ उसको निकाल फेंक देता है कि ये गलत है, और जो गलत है वो तो गलत है सही में। बाद में मैंने भी सोचा नहीं आ सकती आईडी, तो न्यू आईडी क्रिएट किया, लेकिन मेरा थोड़ा लोगों को फेस मालूम था, उसकी वजह से तुरंत आईडी डबल से वायरल होगी।
हाँ तो सर अभी आप देखिए औरंगाबाद महाराष्ट्र के टिकटॉक टॉप स्टार में आपका नाम आ रहा है, तो आप हमें बताइए सर कि जब आप इवेंट्स के अंदर जाते हो तो आपको वहाँ पर कैसा महसूस होता है, थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए।
<clears throat> हाँ, इवेंट का आपको बताते हैं, अगर आप टिकटॉक स्टार हो जाते हो कुछ दिनों से, वैसा तो आपको गांव में ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलेगा। गांव में लोग आपको यही बोलेंगे कि आप ऐसे ही कर रहे हो, फालतू है ये। जिस दिन आप इवेंट बनाएगा, जिस दिन आपको बहुत पॉपुलर हो जाओगे, आप फेमस हो जाओगे, जिस दिन आपका इवेंट रहेगा, उस इवेंट के वीडियो जिस दिन आपके गाँव में देखेंगे ना लोग, सल्यूट ठोकेंगे तुमको, नहीं ठोका तो अपना नाम बदल लेना। अपन को खुद अनुभव है, उसकी जो फीलिंग है, उसके जो सिस्टम है, अंदर जाने के बाद जो हमको फील होगा कि आप क्या चीज़ है, तब समझेगा तुमको कि इवेंट में मज़ा क्या है। तो बहुत एकदम दिल ऐसा भर जाता है इंसान का।
हाँ तो सर जैसा कि देखिए यूट्यूब पर कॉपीराइट का जो फंडा होता है, मतलब अगर मेरी ये प्राइवेट जो वीडियो है अगर इसे कोई और यूज़ करता है तो उस वीडियो को हम डिलीट करवा सकते हैं।
हाँ
तो टिकटॉक पर ऐसा क्या मसला है कि जिसकी वजह से कोई भी यूज़ कर सकता है किसी की वीडियो या फिर ऑनर ही यूज़ कर सकता है?
नहीं, किसी की वीडियो कोई भी डाउनलोड करके अपने आईडी पे डाल सकता है, लेकिन बात ऐसी आती है कि उसमें वाटर मार्क आते हैं दोनों साइड में। आप देखना, अगर कोई डुप्लीकेट वीडियो अगर कोई फेक आईडी पे अपलोड कर रहा है, दोनों साइड में वाटर मार्क आएगी। और बहुत सारे लोगों ने ऐसे सॉफ्टवेयर बनाए, अभी आपको मालूम है इंडिया बोले तो मजाक नहीं है, हर किसी में सॉफ्टवेयर का टैलेंट है, हैकिंग का टैलेंट आ गया लोगों में, तो उन्होंने बहुत सारे जिन्होंने किया कि वाटर मार्क नहीं आना, वो नहीं आना, लेकिन क्लैरिटी तो कम हो जाएगी पूरे वीडियो की। और टिकटॉक ऐसी चीज़ है, उसमें एक बार स्कैन हो गया, स्कैन हो गया, उसके बाद आप कितना भी वीडियो डाउनलोड करो, अपनी आईडी पे डालो, वायरल नहीं होगा। जो उसकी आईडी से होगा वही सबसे टॉप रहेगा। और वो जो फॉलोवर है, अगर ऐसी आईडी पे एक आध वीडियो वायरल हो भी जाता है और आपको लोग फॉलो बहुत सारे मिल भी जाते हैं, तो आपका कुछ फ़ायदा ही नहीं उसमें, क्योंकि टिकटॉक पैसे देने वाला ऐप से, मैं आपको पहले ही बोला, टिकटॉक से एक रुपया किसी की कमाई नहीं है। मिलियन बिलियन लाखों करोड़ों में जाओ आप, कोई कमाई नहीं है। जब आप की सिर्फ फैन फॉलोइंग उससे बढ़ सकती है, इससे अच्छा अपने खुद के कंटेंट ही डालो ना।
अभी के पीरियड में सर हमने देखा कि जितनी फ़ैन फॉलोइंग यूट्यूब से नहीं मिलती है उससे ज़्यादा जल्दी जो चेहरा होता है लोग पहचानने लगते हैं, वो टिकटॉक की वजह से पहचानने लगते हैं। हालांकि उस पर पैसे नहीं मिलते टिकटॉक से, लेकिन फ़ैन फॉलोइंग मिलती है। तो इस बारे में थोड़ी सी हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए, जो नए आना चाहते हैं टिकटॉक पर, क्या उन्हें टिकटॉक आईडी बनाकर उस पर काम करना चाहिए या फिर नहीं काम करना चाहिए थोड़ी सी?
देखो अब यूट्यूब पे जो है वो तो ज़्यादातर पर्सनल मतलब कंटेंट होते हैं, बड़े बड़े कंटेंट होते हैं, ज़्यादा वक्त तक इंसान का चेहरा सामने रहता है, पाँच दस मिनट के लिए वीडियो मिनिमम दस एक मिनट का वीडियो रहता है। और टिकटॉक पे जो है सिर्फ पंद्रह सेकंड का वीडियो रहता है। पंद्रह सेकंड के अंदर उसकी क्वालिटी अपन को दिख जाती है, उसकी वजह से उसका फेस अपने सामने आ जाता है डेली। और टिकटॉक पे मतलब जैसा टिकटॉक पे हर किसी का कंटेंट पंद्रह सेकंड का होता है, कॉपीराइट का कोई टेंशन नहीं, कॉपीराइट कंटेंट का विषय ही नहीं आता है। जब पैसे ही नहीं आ रहे तो कॉपीराइट कंटेंट क्यों आएगा, मतलब विषय ही नहीं। और उसके वीडियो अगर आप यूट्यूब पे डालते हो टिकटॉक के, तो आपको कॉपीराइट कंटेंट लग सकता है।
हाँ तो सर, जैसा कि टिकटॉक पर से अगर हम किसी के वीडियो को रिपोर्ट करते हैं, जैसे किसमें वल्गर लैंग्वेज होती है किसी की या फिर उसका बैड कंटेंट होता है, तो हम उसके वीडियो को जब रिपोर्ट करते हैं, कितने लोगों को मिलकर रिपोर्ट करना पड़ता है कि ऐसे ख़राब वीडियो को टिकटॉक पे से हटाया जा सके? थोड़ा सा हमारे दर्शकों को इसके बारे में भी राय दीजिए।
अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई कंटेंट गलत है जिससे किसी का दिल दुख सकता है या किसी को कोई तकलीफ या कोई बैड ब्लड वगैरह कोई बता रहा है, कोई ब्लेड मार रहा है, जिसका ट्वीट करने के लिए दूसरा कोई भी वैसा कर सकता है, ब्लेड मारने का, कोई रस्सी से लटकने का ऐसा काम कर सकता है, उसकी वजह से आप एक रिपोर्ट अगर करते हो तो टिकटॉक इतना फास्ट है कि बहुत से बहुत दो मिनट के अंदर उस पर कार्रवाई करके वो वीडियो डिलीट कर देगा टिकटॉक। इतना फास्ट है टिकटॉक पे, जैसा यूट्यूब पे उतना फास्ट नहीं है अभी, होगा वो तो नहीं मालूम, लेकिन टिकटॉक बहुत फास्ट है ये बारे के अंदर।
तो टिकटॉक पर वीडियो वायरल करने के लिए हार्ड वर्क ज़रूरी है या फिर कॉमेडी कंटेंट ज़रूरी है? थोड़ा सा हमारे दर्शकों को आप बताइए।
मेरे हिसाब से तो आपकी एक्टिंग बहुत ज़रूरी है और कॉमेडी कंटेंट तो आपको मालूम है दुनिया हर किसी को चाहिए कॉमेडी कंटेंट। हार्ड वर्क जो है वो सिर्फ पिक्चर में ही मज़ा देते हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारे एंगल से शूट किया जाता है, एक्ट को वैसा दिया जाता है। अगर आप सिंगल साइड में अगर आपको सीधा सामने आके हार्ड वर्क करना है तो आपकी जान पे बीत सकती है। उससे अच्छा मैं तो चाहता हूँ कि आप अच्छे वीडियो बनाओ और क्वालिटी कंटेंट बनाओ, अपने एक्शन बताओ, अपने एक्टिंग बताओ, हार्ड वर्क मत करो टिकटॉक पे कोई।
कॉमेडी कंटेंट ज़्यादा चलता है टिकटॉक के ऊपर।
हाँ, कॉमेडी कंटेंट को ज़्यादा मेंटेन कर।
टिकटॉक पर वीडियो वायरल करने के लिए हैशटैग का कोई मतलब होता है या फिर हैशटैग से उसे रैंक मिलती है वीडियो को या फिर नहीं मिलती है?
नहीं, हैशटैग को तो देखिए कोई भी हैशटैग अगर बनाया जाता है, जो टिकटॉक खुद बनाता है वो हैशटैग तो ऐसे होते हैं जैसे अभी कोरोना वायरस पे बन रहा है लाइफ बॉय वगैरह, हाथ हैंड हो ऐसा, ये सारे बहुत सारे अगर बन रहे हैं तो इनसे वायरल होने का कोई ये नहीं रहता है। बस अपना एक कंटेंट जो है वो उस हैशटैग के लिंक में जुड़ जाता है। मतलब हैशटैग में अगर कोई वीडियो देखता है, हैशटैग ये हैशटैग पे कौन से वीडियो है तो उसमें आपका वीडियो दिख सकता है। बाकी वायरल का तो कोई चांसेस नहीं। अगर विदाउट हैशटैग भी अगर आप यूज़ करते हो तो कोई वांदा नहीं, और खुद का हैशटैग बना भी सकते हो आप चाहे तो टिकटॉक के ऊपर, कोई बात नहीं है। उस पर हैशटैग से आपके पूरे वीडियो एक साइड में जुड़े रहेंगे और आपके दोस्त भी यूज़ करते हैं तो उनके भी वीडियो आपके ग्रुप में जुड़े रहेंगे। आप ग्रुप का हैशटैग बनाओ सीधा, जैसा मेरा है टीम कृष्णा ट्रिपल जीरो सेवन, इस पर लाखों वीडियो है अभी तक, आप देख सकते हो लगा तो आप टिकटॉक पे सर्च करके।
तो टिकटॉक पर हैशटैग से वीडियो को रैंक तो थोड़ी बहुत मिल सकती है या फिर नहीं मिल सकती है?
थोड़ी बहुत बहुत सारी थोड़ी ना के बराबर। अचानक अगर कोई हैशटैग चेक करता है, हैशटैग में जाके, तो आपका वीडियो वहाँ पे दिख सकता है।
एक वीडियो के अंदर हम कितने हैशटैग लगा सकते हैं और, और कितने हैशटैग लगाना ज़रूरी है?
एक वीडियो के अंदर लगभग, एक वीडियो के अंदर मेरे हिसाब से तो आप लगा तो सात आठ सकते हो अगर छोटे हैं तो, क्योंकि आपको मालूम है दो सौ छप्पन वर्ड्स उसके अंदर बैठते हैं, उतने में आप चाहे उतने हैशटैग लगाओ। लेकिन हैशटैग से होता क्या है, आपका वीडियो रहता है छोटा, अगर इतना कप्पा आपका अगर वीडियो से आधा अगर हैशटैग से भर जाएगा तो वीडियो दिखेगा नहीं। इसके लिए दो या तीन हैशटैग लगाओ एकदम छोटे छोटे, उससे आपका पूरा वीडियो सामने मतलब पब्लिक को दिखेगा और पूरे वीडियो की मज़ा पब्लिक भी ले पाएगी।
हाँ सर, हमारे दर्शकों को बताइए कि फ्यूज़ आईडी का क्या फंडा होता है।
देखिए फ्यूज़ आईडी का सबसे मेन तो बात यह है कि कोई कंप्यूटर यूज़ करते हैं, जो कंप्यूटर से उसको वायरल करने के लिए उसको व्यू बढ़ाते हैं, ये करते हैं। तो टिकटॉक को अगर जिस वक्त ये शक आ जाता है, इसका डाउट आ जाता है, टिकटॉक में आपको पहले बोला बहुत फास्ट पॉलिसी है, वो तुरंत आपकी आईडी फ्यूज़ कर देता है। अगर आपने जितने भी व्यूज़ आएंगे, लाइक नहीं आएंगे, लेकिन सिर्फ व्यूज़ आते रहेंगे, व्यूज़ का कुछ फ़ायदा नहीं है, वो फ्यूज़ आईडी है, उस पर लाइक बढ़ेंगे ही नहीं आपके। उसके लिए ऐसा एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर उसमें मत डालो जिससे कोई आईडी को छेड़छाड़ हो जाए, या आप लाइक बढ़ाने के लिए या फॉलोवर बढ़ाने के लिए ऐसा करो ही मत। और जल्द से जल्द मैं आपके लिए यही भाऊ के यूट्यूब चैनल पे लाइव कैसे चालू करना, इसके लिए एक वीडियो लेके आ जाऊँगा। इसके लिए भाऊ के चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखो।
तो आपने इस वीडियो में जाना कि कैसे टिकटॉक पर वीडियो वायरल होता है, टिकटॉक की कम्युनिटी गाइडलाइंस को भी आपने इस वीडियो में जाना, टिकटॉक पर फेमस होने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो आपने इस वीडियो में जाना। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को ज़रूर दबा लें ताकि आपको हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन वक्त पर मिल सके।